Hello friends, this is Deepak. Last part में मैंने आप लोगों को बताया था कि एक्लिप्स के अंदर हम लोग servlet किस टाइप से क्रिएट करते हैं और उसको एग्जीक्यूट कैसे करवाते हैं। ओके, आज के इस पार्ट में मैं आप लोगों को servlet की life cycle एक्सप्लेन करने वाला हूं और बहुत डीपली हर एक स्टेप आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूं विद डायग्राम। ओके, तो देखो, तो हम लोग servlet की life cycle स्टार्ट कर देते हैं, बट डायरेक्टली life cycle का डायग्राम से पहले मैं यहाँ पर एक क्लाइंट एंड सर्वर जो है वो चीज क्रिएट कर देता हूँ। ओके, तो ये हमारे पास क्या है, this is client. Client कौन होता है? ब्राउजर। ये चीज मैंने आप लोगों को पहले भी बताया हुआ है। क्लाइंट हम लोग किसको बोलते हैं? ब्राउजर को। तो मैं सिंपली यहाँ पर एक ब्राउजर क्रिएट कर देता हूँ। ये रहा हमारे पास ब्राउजर। ब्राउजर कोई भी हो सकता है। ओके, और ये हमारे पास आ जाएगा this is server. हाँ जी, ये हमारे पास आ जाएगा this is server part. Okay, ठीक है। और हम लोग कौन सा सर्वर यूज कर रहे हैं? That is Apache Tomcat. Okay, तो ये हमारे पास क्या आ गया? अपाचे टॉमकैट आ गया। ओके, और यहां पर मैंने एक सर्वर, एक servlet फाइल, यहां पर मैं क्या काम करता हूं, एक servlet फाइल भी क्रिएट कर देता हूं। हाँ जी, ये हमारे पास क्या है? servlet फाइल, जैसे हम लोगों ने लास्ट टाइम क्रिएट की थी, किसके नेम से? That was my servlet dot java के नेम से। ओके, तो ये हमारे पास क्या है? Simple, this is this is servlet file. Point clear है चीज? ओके, तो ये हो गया हमारे पास सिंपल क्लाइंट और ये हो गया हमारे पास सिंपल सर्वर। ओके, ठीक है जी। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं यहाँ पे that is servlet life cycle. हाँ जी, that is servlet life cycle. Okay, तो फर्स्ट स्टेप, हाँ जी, फर्स्ट स्टेज बोल देते हैं। हाँ जी, फर्स्ट स्टेज हमारे पास कौन सी आ जाएगी? That is loading and instantiation. Loading and instantiation, ये हमारे पास आएगा फर्स्ट स्टेप। ओके, क्या रहेगा? हाँ जी, लोडिंग एंड इंस्टांशिएशन में क्या रहेगा? जैसे ही मेरा सर्वर स्टार्ट होता है या फिर जैसे ही मेरा अपाचे टॉमकैट स्टार्ट होता है, क्या रहेगा? servlet फाइल जो है, जो हम लोग क्रिएट करेंगे, ये मेमोरी के अंदर लोड हो जाएगी। हाँ जी, servlet फाइल जो है वो मेमोरी के अंदर लोड हो जाएगी। ओके, एंड साथ ही साथ क्या काम रहेगा? जो मेरे पास यहां पर my servlet dot java file या फिर जो servlet फाइल है, जो servlet है, उसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाएगा। हाँ जी, माई servlet का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाएगा, या फिर सिंपल बोल देते हैं कि servlet का ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाएगा। पॉइंट क्लियर है चीज? तो फर्स्ट स्टेप हमारे पास क्या है, लोडिंग एंड इंस्टांशिएशन क्या रहेगा? हाँ जी, क्या बताया मैंने, सिंपल है, that is when server is started, servlet class is loaded in the memory and servlet object is created. तो servlet ऑब्जेक्ट हमारा क्रिएट हो जाएगा। क्लियर है चीज? तो ये तो था हमारे पास first step, that is loading and instantiation. Okay, अब जैसे ही हमारा servlet ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा वो आ जाएगा सेकंड स्टेप पर, that is initialization. Initialization initialization phase में क्या रहेगा, हमारा servlet ऑब्जेक्ट जो है वो इनिशियलाइज होगा। इस केस में ध्यान रखना, यहां पर हमारे पास यहां पर हमारे पास एक मेथड कॉल होगा, that is init method. हाँ जी, यहां पर हमारे पास init मेथड कॉल होगा और init मेथड क्या काम करेगा, इस servlet ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज करवा देगा। इसके अंदर कोई भी वैल्यू अगर हम लोगों को इंसर्ट करवानी है तो वो इस मेथड के थ्रू इंसर्ट हो जाएगी। तो सिंपल हम लोग क्या चीज बोल सकते हैं, that is servlet object will be initialized by invoking init method. हाँ जी, हाँ जी, क्या रहेगा हमारे पास, इनिशियलाइजेशन फेज के अंदर init मेथड कॉल होगा जो इस servlet ऑब्जेक्ट को क्या कर देगा, इनिशियलाइज करवा देगा। क्लियर है चीज? तो ये था हमारे पास second step, that is initialization. Okay, ठीक है। तो ये दोनों स्टेप, हाँ जी, loading and instantiation and initialization, हाँ जी, ये दोनों स्टेप हमारे पास कब एग्जीक्यूट हो जाएंगे, जब हमारा सर्वर स्टार्ट हो जाएगा। ओके, ठीक है जी। Then third step हमारे पास आ जाता है, that is request handling. हाँ जी, रिक्वेस्ट हैंडलिंग। अब रिक्वेस्ट हैंडलिंग फेस में क्या रहेगा, जैसे ही क्लाइंट कोई भी रिक्वेस्ट सेंड करेगा, हाँ जी हाँ जी, जैसे ही क्लाइंट कोई भी रिक्वेस्ट सेंड करता है, सबसे पहले हमारे पास क्या रहेगा, service मेथड इन्वोक हो जाएगा। हाँ जी, हमारे पास यहां पर एक मेथड होता है that is service method. ये सर अच्छा, init मेथड, service मेथड, ये मेथड्स किसके अंदर दिखाए थे मैंने आप लोगों को, लास्ट पार्ट के अंदर मैंने आप लोगों को डिस्प्ले करवाए थे। किसमें होते हैं ये, servlet interface के मेथड है। ओके, तो यहां पर यहां पर क्या रहेगा हमारे पास, service मेथड जो है वो चीज इन्वोक होगा। जैसे ही क्लाइंट रिक्वेस्ट सेंड करेगा, सबसे पहले हमारे पास service मेथड इन्वोक होगा। service मेथड जो है वो एक तरह से बैकएंड पार्ट जो है वो संभालेगा।
या फिर रिक्वेस्ट को जो है वो हैंडल करेगा। ओके, अब service मेथड ये चीज चेक करेगा कि हमारी रिक्वेस्ट किस टाइप की है। हमारी रिक्वेस्ट गेट टाइप की है तो do get method को कॉल करवा लेगा। हमारी रिक्वेस्ट अगर पोस्ट टाइप की है तो do post method execute करवा देगा। क्लियर है चीज? तो सिंपल है, यहां पर क्या रहेगा, थर्ड फेज में क्या रहेगा, हाँ जी, that is it will handle और serve the client request. Clear है चीज? यहां पर हमारे पास क्लाइंट की रिक्वेस्ट हैंडल होगी या फिर बोल सकते हो कि सर्व होगी। ओके, ठीक है जी। In this phase service method service method will be invoked. Clear है चीज? ये service मेथड किसका है? हाँ जी, ये service मेथड किसका है? servlet interface का। ओके, तो service मेथड जो है वो हमारा इन्वोक हो जाएगा और ये service मेथड चेक करेगा हमारी रिक्वेस्ट किस टाइप की है। हमारी रिक्वेस्ट किस टाइप की है? गेट टाइप की रिक्वेस्ट है तो do get method को कॉल करवाएगा। पोस्ट टाइप की रिक्वेस्ट है तो do post method को कॉल करवाएगा। ओके, तो ये होता है हमारे पास किस चीज का काम, that is request handling का। ओके, ठीक है, ध्यान रखना। अब यहां पर आप लोगों को एक पॉइंट का ध्यान रखना है कि जब भी हमारे पास यहां पर रिक्वेस्ट सेंड होगी, हाँ जी, जब भी हमारे पास क्लाइंट की साइड से रिक्वेस्ट सेंड होगी, हाँ जी, तो क्या रहेगा, हर बार हमारे पास एक थ्रेड क्रिएट होगा। हाँ जी, हर बार हमारे पास एक अलग से थ्रेड्स क्रिएट होते जाएंगे और हर एक थ्रेड जो है वो रिक्वेस्ट को अलग अलग हैंडल करेंगे। क्लियर है? सेकंड पॉइंट ध्यान रखना है, ये जो फेस है that is first and second, ये सिर्फ एक ही बार एग्जीक्यूट होंगे। ये चीज मत सोचना कि क्लाइंट ने जैसे रिक्वेस्ट सेंड की फिर से हमारे पास servlet क्लास, servlet फाइल जो है वो लोड हो गई, ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ, फिर इनिशियलाइज हो गया। नहीं, ध्यान रखना है ये जो स्टेप्स हैं ये सिर्फ एक बार एग्जीक्यूट होंगे, बट क्लाइंट जब भी रिक्वेस्ट सेंड करेगा, क्लाइंट जब भी रिक्वेस्ट सेंड करेगा एक थ्रेड क्रिएट होगा, वो थ्रेड रिक्वेस्ट को हैंडल करेगा, service मेथड बार बार एग्जीक्यूट होता रहेगा, init मेथड एक बार एग्जीक्यूट होगा बट service मेथड बार बार एग्जीक्यूट होता रहेगा, वो चेक करेगा रिक्वेस्ट किस टाइप की और उसके अकॉर्डिंग वो उसको प्रोसेस करवाता रहेगा। क्लियर है चीज? तो इस टाइप से यहां पर मल्टी थ्रेडिंग का कॉन्सेप्ट इंटरनली काम करता है, ध्यान रखना है ये चीज। मल्टी थ्रेडिंग होता है servlet के अंदर, मल्टी थ्रेडिंग पहले से ही इंप्लीमेंट किया गया है ताकि मल्टीपल रिक्वेस्ट को वो हैंडल कर सके। पॉइंट क्लियर है चीज? तो ये था हमारे पास रिक्वेस्ट हैंडलिंग थर्ड स्टेज जो आप लोगों को ध्यान रखनी है। ओके, ठीक है। और फिर हमारे पास आ जाती है last stage, that is destroy.
ये होता है हमारे पास लास्ट स्टेज। इस वाली स्टेज में ध्यान रखना है destroy मेथड जो है वो कॉल होता है। क्लियर है चीज? अब destroy जो है इस फेज में क्या रहेगा ध्यान रखना, जैसे ही हमारा सर्वर शटडाउन हो जाएगा, जैसे ही हमारा शटडाउन हो जाएगा सर्वर, तो जो ये हमारे पास servlet ऑब्जेक्ट है ये हमारा destroy हो जाएगा, ये हमारा डिलीट हो जाएगा और हमारा destroy मेथड जो है वो चीज एग्जीक्यूट हो जाएगा। पॉइंट क्लियर है चीज? तो सिंपल मैं यहां पर लिख सकता हूं that is when the server is shut down, destroy method will be executed and servlet object will be deleted. Clear है चीज? servlet ऑब्जेक्ट जो है वो डिलीट हो जाएगा। पॉइंट क्लियर है चीज? तो जो भी servlet ऑब्जेक्ट हमारा क्रिएट हुआ था फर्स्ट स्टेज के अंदर, servlet ऑब्जेक्ट जो है वो डिलीट हो जाएगा। ओके, ठीक है। बट ध्यान रखना है यहाँ पर उससे पहले हमारे पास जो भी इसके रिसोर्सेज वगैरह है, जैसे डेटाबेस कनेक्शन या फिर फाइल वगैरह का जो भी पार्ट, जो भी रिसोर्सेज पहले से ओपन होते हैं वो सारे के सारे रिसोर्सेज पहले क्लोज हो जाएंगे। ओके, फाइनलाइज मेथड जो है वो कॉल होता है, वो आप लोगों को पता है, वो कोर जावा का पार्ट आ जाता है। क्लियर है चीज? बट destroy फेज के अंदर क्या रहेगा, जितने भी हमारे पास servlet ऑब्जेक्ट्स क्रिएट हुए हैं, जितने भी ऑब्जेक्ट्स क्रिएट हुए हैं वो सारे के सारे ऑब्जेक्ट्स destroy हो जाएंगे, डिलीट हो जाएंगे। कब? जब हमारा सर्वर जो है वो चीज शटडाउन हो जाएगा। क्लियर है चीज? अगर सर्वर हमारा शटडाउन नहीं होता है तो हमारे servlet ऑब्जेक्ट्स यहीं पर ही रहेंगे, वो क्रिएटेड रहेंगे और जैसे जैसे हमारे पास रिक्वेस्ट आती जाएगी वो अपना टास्क परफॉर्म करते रहेंगे। पॉइंट क्लियर है चीज? तो ये थे हमारे पास चार स्टेजेस किसके, servlet life cycle के, जिसमें हमारे पास लोडिंग एंड इंस्टांशिएशन सबसे पहले एग्जीक्यूट होगा, मतलब servlet फाइल हमारी लोड होगी जैसे ही सर्वर हमारा स्टार्ट होता है। Then second initialization, initialization phase में servlet interface का init method Call होगा जो इस ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज कर देगा। Then हमारे पास आ जाता है रिक्वेस्ट हैंडलिंग, जिसके इसमें service मेथड एग्जीक्यूट होगा। अगेन servlet interface का मेथड है, servlet interface का मेथड है। ओके, तो जैसे जैसे हमारे पास रिक्वेस्ट आएगी, हर रिक्वेस्ट के लिए एक थ्रेड क्रिएट होगा, वो थ्रेड वो एक service मेथड को एग्जीक्यूट करेगा, service मेथड चेक करेगा किस टाइप की रिक्वेस्ट है, प्रॉपर उसी टाइप का मेथड वो एग्जीक्यूट करवा देगा। ओके, ठीक है, ये वाला मेथड बार बार एग्जीक्यूट होगा। क्लियर है चीज? जैसे जैसे रिक्वेस्ट आएगी वैसे वैसे service मेथड एग्जीक्यूट होगा। ओके, तो ये दोनों स्टेप एक बार एग्जीक्यूट होंगे एंड destroy, ये भी स्टेप हमारा एक बार एग्जीक्यूट होगा, कब? जब हम लोग सर्वर को शट डाउन कर देंगे। क्लियर है चीज? तो ये था हमारे पास servlet life cycle जो आप लोगों को ध्यान रखनी है। ओके, ये प्रॉपर डायग्राम आप लोगों को ध्यान रखना है। क्लियर है चीज? तो चार फेसेस servlet life cycle के चार फेसेस I hope आप लोगों को पता चल गए होंगे। इन केस अगर कोई डाउट आता है तो आप लोग कमेंट्स के अंदर पूछ सकते हो। Okay, thank you.